NTPC CBT first का रिवाइज रिजल्ट फिर से Level wise आएगा या फिर एक common cutoff देखने को मिलने वाली है और कितने नंबरों पर आप लोगों का सिलेक्शन होने के चांसेस है, तो यही डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो में। सो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Pariksha Talk पर। वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसलिए शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखना, काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा आज के इस वीडियो में। और जो भी दोस्त चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें ताकि रेलवे के रिगार्डिंग जितनी भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है वो सभी तक आसानी से पहुंच सके। तो दोस्तों, ये सवाल काफ़ी लोगों का है कि रिवाइज रिजल्ट किस प्रकार आएगा, क्या जो रिजल्ट है आप लोगों का वो Level wise आएगा या फिर एक common cutoff देखने को मिलने वाली है। वैसे दोस्तों, इसके बारे में बिल्कुल सटीक जानकारी 4 मार्च के बाद ही पता चल पाएगी और या फिर 4 मार्च से पहले भी इसके बारे में जानकारी मिल सकती है जब कमेटी अपनी रिपोर्ट पेश करेगी आरआरबी को। दोस्तों, मैंने हमेशा ही आप लोगों को एक सटीक जानकारी दी है और इस बार भी आप लोगों को सटीक जानकारी देने की कोशिश करूंगा। दोस्तों, कभी भी मैंने आप लोगों को कोई भी फेक न्यूज़ नहीं बताई और कभी भी हमारे इस चैनल पर इस तरह की न्यूज़ नहीं आती है जिससे आप लोग भ्रमित हो। तो दोस्तों, अंदर से जो न्यूज़ निकल के सामने आ रही है वो ये है कि आप लोगों का जो रिवाइज रिजल्ट आने वाला है वो दोस्तों आप लोगों को Level wise ही देखने को मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, Level wise ही रिजल्ट आप लोगों को देखने को मिल सकता है जब रिवाइज रिजल्ट आएगा। Revised result एक नए तरीके से देखने को मिलेगा और वो आप लोग सब जानते हैं। हर लेवल के अंदर जितनी वैकेंसी है उसके 20 गुना यूनिक कैंडिडेट को पास किया जाएगा, जिससे जो हमारी डिमांड थी वो भी फुलफिल हो जाएगी। यानी कि दोस्तों, हमारी जो डिमांड थी कि भाई 20 गुना यूनिक कैंडिडेट लिए जाए, तो हर लेवल के अंदर जितनी वैकेंसी है उसके 20 गुना कैंडिडेट को लिया जाएगा। 20 गुना कैंडिडेट को पास करने से जो हमारी डिमांड थी वो भी पूरी हो जाएगी। और रेलवे का जो कहना था कि हम किसी भी स्टूडेंट का हक नहीं मार सकते जो एक से ज़्यादा लेवल के अंदर पास हुआ है, यानी कि दोस्तों Level wise result देने से होगा क्या कि जो स्टूडेंट एक से ज़्यादा लेवल में पास हुए हैं उनको एक से ज़्यादा एग्ज़ाम देने का मौका दिया जाएगा। यानी कि दोस्तों, कहीं ना कहीं जो भी स्टूडेंट एक से ज़्यादा लेवल में पास हुए हैं उनके पास प्लस पॉइंट रहेगा, उनके पास ये एज रहेगा इस एग्ज़ाम को निकालने का। हालांकि common cutoff भी एक बेस्ट तरीका होता है रिजल्ट देने का। Common cutoff देने से हर एक स्टूडेंट बराबर हो जाएगा और हर एक स्टूडेंट एलिजिबल हो जाएगा सभी पोस्टों के लिए। तो common cutoff भी एक बेस्ट तरीका है एग्जाम देने का, जिससे कम से कम हर एक स्टूडेंट को सारी पोस्टों के लिए फाइट करने का मौका दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों, जो रिजल्ट है आप लोगों को वो Level wise ही देखने को मिलने वाला है, क्योंकि दोस्तों रेलवे खुद ये सोच रहा होगा कि अगर हम सारी स्टूडेंट की हम डिमांड पूरी कर रहे हैं, यानी कि हम 20 गुना यूनिक कैंडिडेट ले रहे हैं, तो कम से कम स्टूडेंट को हमारी भी एक साथ माननी होगी, यानी कि 20 गुना यूनिक कैंडिडेट, लेकिन रिजल्ट आप लोगों का Level wise ही देखने को मिलेगा। तो ये भी रेलवे के साथ हो सकती है कि भाई 20 गुना कैंडिडेट हम पास कर देंगे, लेकिन रिजल्ट हम जो देंगे वो Level wise ही देंगे। तो दोस्तों, आप लोग की क्या राय है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि जो रिवाइज रिजल्ट आएगा रेलवे का वो Level wise आना चाहिए या फिर common cutoff जानी चाहिए? तो आप लोग की जो राय है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ताकि आप लोगों की जो भी राय है, आप लोगों के माइंड में जो भी चल रहा है उसको मैं वीडियो बना के बता सकूं कि भाई स्टूडेंट चाहता क्या है, क्या वो रिजल्ट को Level wise चाहता है या फिर एक common cutoff चाहता है। तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं आप लोग की राय। और दोस्तों रही बात आप लोगों के सिलेक्शन की, तो आप लोग ये मान के चलिए Level wise अगर रिजल्ट आप लोग का आता है ना, तो आप लोग ये मान के चलिए हर लेवल में, जी हाँ दोस्तों, लगभग हर लेवल के अंदर, लगभग आप लोग की छः लेवल थी, तो हर लेवल के अंदर पाँच से दस नंबर डिक्रीज होने के पूरे पूरे चांसेस है। जी हाँ दोस्तों, पाँच से दस नंबर कम होने के पूरे पूरे चांसेस है हर लेवल के अंदर रिवाइज रिजल्ट आने के बाद। तो दोस्तों आप लोग देखिए कि हर लेवल के अंदर मुश्किल से तीन से चार गुना कैंडिडेट को ही पास किया गया है यूनिक कैंडिडेट के रूप में, और जब बीस गुना कैंडिडेट अगर पास करेंगे यूनिक कैंडिडेट तो पाँच से दस नंबर जरूर कम होंगे। तो आप लोगों को अपने अपने जो नॉर्मलाइज मार्क्स हैं वो पता चले गए होंगे रिजल्ट के हिसाब से। तो आप लोग अपने लेवल के हिसाब से कि भाई जिस लेवल में जितनी cut off गई है उसके हिसाब से अपने पाँच से दस नंबर आप कम कर लीजिए, इतना ही cut off आप लोग को देखने को मिलेगा जब आप लोगों का रिवाइज रिजल्ट आएगा। यानी कि दोस्तों आप यूँ मान के चलिए कि अगर आप हर लेवल के अंदर क्वालिफाई भी अगर नहीं होते हैं ना, तो लेवल फाइव में तो आप आराम से क्वालिफाई हो जाओगे। जी हाँ दोस्तों, लेवल फाइव की जो cut off है वो पूरे इंडिया के अंदर हर बोर्ड के अंदर सबसे कम cut off गई है, तो लेवल फाइव की जो cut off है उसको तो आप आसानी से क्लियर कर जाओगे। और दोस्तों अगर common cutoff जाती है ना, तो इसका मतलब क्या है कि लेवल फाइव के अगर आपने cut off पार कर ली, इसका मतलब ये है कि आप मिनिमम नंबर पर आप क्वालिफाई हो गए और सभी पोस्टों के लिए बाद में सीबीटी के लिए एलिजिबल हो जाओगे। इसलिए दोस्तों रेलवे नहीं जाएगा, इसलिए आप लोगों का जो रिजल्ट है वो Level wise देखने को मिलेगा। अगर आप लेवल फाइव की cut off पार करते हो, it means ये है कि आप सीबीटी टू में लेवल फाइव की जो एग्जाम है सिर्फ वही दे पाओगे। इसलिए दोस्तों लेवल फाइव की जो cut off सबसे मिनिमम गई है, तो पाँच से दस नंबर आप यहाँ माइनस कर लीजिए, इतनी cut off आप लोगों को देखने को मिलेगी लगभग सभी जोनों से। तो पाँच से दस नंबर ये अपने माइंड में कर लीजिए दोस्तों, पाँच से दस नंबर आप लोगों के हंड्रेड परसेंट कम होंगे, इसकी मैं आप लोगों को गारंटी देता हूं, और आराम से आप लोगों का सिलेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में केवल इतना ही। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें और रेलवे की जानकारी के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।